बताएंगे, डंके की चोट पे खड़े होकर बताएंगे, मस्जिद के पिकर पे खड़े होकर बताएंगे मैं यह कहना चाहूंगा पाकिस्तान की अवाम को, कि देखें, एक ऐसी सोसाइटी बनाएं, जो इस फिरकावारियत से और इन सब चीजों से थोड़ा फ्री हो जी, क्योंकि वक्त रहते में हम समझता हूं कि अगर आपको अपने आने वाली जनरेशन का अगर अच्छा फ्यूचर चाहिए तो वक्त रहते हैं आपको अपने आपको यूनिफाई करना बहुत ज़रूरी है जी, उसमें भी फिर एक चीज़े एक आगे जाके बहुत सारी चीज़े वैसे अलाइदा हो जाती है जब आप इसलाम को रिफॉर्म करने की बात, खुद को अगर आप रिफॉर्म कर भी ले तो क्या आपके सामने फिर एक अगला बहुत बड़ा चैलेंज ये बचेगा, क्य जी, मैलीजबाजी, आप कुछ कहना जाएंगे, सॉरी. अनलाइस के पाकिसान की आर्मी जो है, सब को मारे और चिसना करने है, वरोचेसान में इसी तरह से सिंद में स्टार्ट हो जाएंगे, जार जगा हो जाएगा, लोग भी चाहते हैंगे, और दूसरे लोग देख रहेंगे, जैसी वीक होगी, और पॉरन अटैक होगा, और लोग जय्द करने केवर, लोग जोग जाएगें जाधन के और जी तरह उति टैक आर्मी करने के खुआप के खरीक हैंगे, इसमर्स वक्त पाकिसान क steak over करने के खुआ है जो तालीबान के खरीक हके तो और पाकिस्टान के लिए होगा पर वह अच्छी जिन्गी जी सकते हैं लेकिन अगर वह तालीमान ने कर लिया तो ना वह अच्छी जिन्गी जी सकते हैं तो तो चैना सीधा कर देगा इन लोगो इंसान बनादे तो चैना तो खुद नहीं कर पाया कुद्ध की एक्रामी कंडिसन तो ठीक नहीं लग रहे हैं तो पाकिस्तान की पंजाब तक बलुचिस्तान की कई लोगो मिलते हैं आप तो साहथ उनके बार आप तो साहथ जानते हुँगी कि वह पटेरे लोग क्या करते हैं आप तो साहथ वाकिव है क्योंकि आप उन्हीं पर यह पाली पढ़ी है लेकिन अगर आम जनता कोई हम देख ले तो कहीं ने बोला है हमेले बलुचिया अइडेंटिटी सबसे मिलेगी माँ पर वह भी क्या है कि अपनी जो सिंधी आइडेंटिटी उससे बड़ा वो प्यार करते हैं वोई चीज़ आपके पंजाबियों में भी है वो भी अपने पंजाबी कल्चर से बहुत जारा प्यार करते है और उनका तो पंजाबियों का तो इतना डेडिकेशन है उस कीज़ को लेगे कि हमें तो कोई वजीर भी चाहिए तो कोई हटा-कटा कोई पंजाबी जट चाहिए हमें ऐसी परस्नालिटी रखने वाला ये इस किसम के उनकी मेंटालिटी है दूसरा मैंने वहां के जो पंजाब का जो रीजन है वो एक्चली इस लिए आज से अपनी तो यह एक चीज मैंने नोटिस करिए कि वहां पर जो पंजाब जो है न वह बहुत जादा पंजाबी जो है वह बहुत जादा डॉमीनेट करें हैं हर चीज को जी फ़िए हमें पर क्या कहना चाहिए है पुछाबी रिर जमारी ऑने एकन में चास्टासिस्म नहीं पन्जाबी अपने आपको आपको राद जैवर्ट मिलिट्री आप अपिते आप टालो पोलिक्स आफा बटालो अपनर खेलो पुछाबी वीडियोटें आपको वे बालस्साथ बटालो नहीं मैं एक चीज बताओं जिस देन अभी लगों के इसलाम बहुत देजी से थोड़ रहे हैं मालीज ने खुद देगे थे वीडियो तीवी तक में आया थी वाली वीडियो जो मालीज ने रियक्शन दिया आप सब को साहँ पते ने लेकिन इंडिया न्यू सेलन है टीवी न लगाओगे क्यों कितने हैं कैसे लगाओगे वही मैं कह रहा हूं लोग इसलाम से तंग आ गए बहुत बुरी तरह तंग आ गए और ऐसे थी हरकते कर रहे तो इसलाम को फोड़के क्या है नहीं सकता कि मतलब वह एदा ना फातिमा उसका नाम आदमी अपने प्राइवेट प मुझे लगता है ना जिस दिन यह एक्स मुस्लिम भी जागे तो वह भी एक्स्रीमिस हो जाएगे वह तागड़ा हो लगए और इस पाहिस कहते हैं मुसल्मान को खिलाब ही जियाद छेड़ देंगे अचा नास्तिक बाबुजी है उससे भी जार ओपेनिन ले रहते है जी न तो आज सी किया अपनीर बात करूंगा पहले तो वीडियो बनाने के लिए को कोमेडियन चाहिए जोखर चाहिए तो आस तो जोखर है नहीं कोई नहीं कोई आप नहीं हमलोगी है लेकिन इस आज आजका ड्रेस आपको बहुत अच्छा लागा यह बाहर आप पाहनते हैके न पर दूसरे बात में कहूंगा कि लोग जो तरा-तरा की ड्रीज पहनते हैं कप्राइः ख़द को आयना के सामने पहले उतारते हैं। फीर देखते हैं कि मुझे क्या अच्छा लगता हैं? महिने घुब डियोगा हैं। पेंते हूं और ड्रेस होटा बारा सब कुछ मुझे लोग कहता है तू तो आधानांगे घुमते हैं मुझे कोई फरक नहीं पड़ता है अगर मुझे कोई भीज जाएगा मैं पुलिस के पास चला जाओंगा बाद में देखा जागा क्या होगा तो मुझे लगता है लोग जो इस तरह से ड्रेस क क्यानते हैं ये कूद को कहता है आओ मुझे छेरू मैं चोटा ड्रेस पेन क्याया मुझे छेरू तो मैंने ओर्फी जावतकी की मंट किया था पहले बात है कि मैं उंary मैं टेटेव बनाऊं, मैं अपना जीब को बीज में से काटूं, कान को सेदा खुरूं, नाक को सेदा खुरूं, बाल तरह तरह एक काटूं, सोटा अबरा का प्रापिंदु भाई, यह मेरा चैस है, मुझे जो अच्छा लगता है, ओमें पेहनता हूं, एक और अवरत, एक मरत लर्का लर्की पेहनते है, इसमें जो लोग माथे पर बाल को पहले ढाग देते हैं, तो नहीं है, फिर क्या करता है घोरे की पूश की तरह, और बोकरी की दारी की तरह, खुद को दारी रख लेते हैं, और दिखने में का इसा लगता है, वो कॉमेंड करता है कि इस अब श्य तो यहां मोहिला का क्या होगा तो पहला बात है माई बोडी माई चाहे तरह बाप का क्या जाता है बे मेरे बोडी को में कुछ भी करूं कर दो कोई चेकर फुटा कर लो उसको समझना से कि मेरे बोडी में जो कुरूप तेरा बोडी तु दरी राक कुरे के पूस की तरह मातावे टुबी लागा ले मुझे तो कोई प्रूम्म नहीं है लेकिन यह लोग औरोत को ही निशा दिखाएंगे तरह तरह बात करेंगे यह यह श्र तरह की जो नास्तिक भी है और जो धर्म में इतिना विश्वाश नहीं करते हैं मौडरन है अधुनिक है सब लोग मुहिला के ड्रेस पर बात करते हैं मैंने यह भारत में उर्फीजातब पर देखा उर्फीजातब कोहीं नहीं जा सकता है इस समास के धब्बा है एक शोटा स रादा में शोटा रिया है विए खुछ जगापर आजादी है यह रही है यह धिर कुषए पार है तो फिर लिर्की क्या होगा तो यह नहीं यह चीज भान जो है फेस्ट बर्लीप है है कर दो है अबोगों को अब यह तो लोग को और धाला पड़ता है। कि कपडे छोटे पहनने हैं तो यह असान होगी, एजी होगी, इसके बड़े बॉइफ्रेंड होगी, बसी, यह नहीं हम मरत अर्थियों कोई कामी नहीं है, हमारा तो सारा कोई कामी नहीं है, दिन भर में हमें सिर्फ लड़के चाहिये हैं, और सेक्स करना है, छोटे कपडे प हम आर्टों को सिर्फ एक औरा emphasized के यह मर्द हम औरतों को सिर्फ एक ही आँ लगए रह एक्तीय टेखते हैं, दे लोक ओड़न देख्ते हैं, जाजी अर वड़े, जे विवो और हमारी हमारी भिर्वातिन भी बहुत करती हैं मैं आपको यू लिख लखे ले लखके जाती तो हमें सबसे परहु करती हैं औरे डिक बोटी है लम्भी है ер पतली ए tus ड़े है काली है ऐसी है वैसी सुबा से 오파 से देखे नीचे तॉख हम को जज़ किया जाता है everywhere मैं सिर्फ पाकिसान इंडिया की बात नी कर रही हूँ मैं दुनिया भर की बात कर रही हूँ that we are judged on every little thing हम किसके जाथ hangout कर रहे हैं हम कहां party करने जा रहे हैं हम कितनी दारूपी ही रहे हैं हमारे कितने boyfriends हैं everything we are judged on मगर मर्दों को फिर भी इतनी judgment नी में मर्द जो भी करें और आज भी मर्द ऐसे हैं जो खड़े होकर इनको यह बाते बोलो ना तो उनका जवाब क्यों होता है तो तो I'm a man मेले जी मेले जी में एक कहानी मेरा साथ एक बख्या हुआ काहनी हुआ मैं उसको श्यार करना चाहता हूं थोड़ा सा है मेरे साथ एक बात क्या हुआ गलती किसी ने किया गलती से पुलिस ने मुझे पकर के ले गया मुझे पुलिस ने इतिना कूटा इतिना गलिया दियी तेरे हाथ पर क्या है यह बेसलाइट तेरे गले पुलिज बालों के संगuju भेनां मुश् टाक्त रखा में पानी हो गया तो Beim फ्रेश जब मेरे गलती पर करेगा मेरे साथ कोई मैं पूलिस के समने नहीं जासा क्टा हुआ और एक अच्छा सा फूल शाट पैनके वह और करके जेंटल्मेन देखिए में तो हूँ देखने में हूँ शादू टाइप का अंदर से मुहारामी टाइप का मैं देखने में शादू टाइप का अंदर में से मुहारामी टाइप का तो यहां के लोग खुद को बहुत देखने में अच्छा लगता है वो टाइभी पेंते हैं शाद भी देते हैं अंडर तेसे ना पूलीश ने मुझे कुटा मेने जिन्दी गें उतना पूंनकों भी नहीं हुआ और में पुलिश का पास जाता भी नहीं कभी जुरुत पर जाओंगा इसाइश फुलकर जाना वरका महलेश जी इतेना प्रोब्लेम है जी जी नास्तिक बाबुजी मैं देखें होता- है कि देखे हमारी societies में especially जो Indian subcontinent की जो societies है Pakistan हो गया Bangladesh हो गया हमारे यहाँ पर actually क्या होता है कि देखे लोगों का एक जो mentality जो based होता ना वो होता है कि first impression is always a last impression मतलब कि your first appearance is always your last appearance कहने से यह मतलब है तो obviously अगर आपको मान लीजे कि किसी ने इस तरीके से देखा है कि नहीं यह तो इस तरीके से dressed करता है तो लोग actually के judge बहुत जल्दी करते हैं क्योंकि you know we have that so-called shame oriented culture within our society जहाँ पे लोग आपको आपके कपडों से judge करते हैं आपको आपके Kelly J के the way you carry on yourself इन सब चीजों से और आपके especially appearance की basis पर आपको judge किया जाता है तो यह मैं समझता हूं कि बेराल एक mentality है हमारी society में भली पाकिसनान हो बांगलादेश हो इंडिया हो कोई भी हो चले तो बेराल हमारे Indian भाई हमारे साथ जुड़ें जी Indian भाई आपका बहुत बहुत स्वागत है जी अवाज आ रही मेरी जी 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 बाई जी ट्रैंक्यू लेने के लिए शुक्रिया आपकी अच्छी स्क्रीम जा रही है जी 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 मैंने उनको जी मैंने भेज़ी आता उनको एक बार आप जाल दीजिए इसमें चैट बॉक्स में जी जी इंडियन भाई तो आज का जो जो आप जो आप काफी खराब जा रहा है इंडिया तुरूट जी ने ने नेट्वर्क प्रोस आवाट करते हैं जी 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 तो मतलब जी आब आ रही है अब आ रही है जी जी मैं यह कह रहा था कि नेक काम में देरी कैसी काफी पहले हो जाना चाहिए था चलिए ठीक है देर आए दुरूस्ता है जी तो इंडियन वाई मैं आपसे पूछना चाहूंगा मतलब ऐसे कौन-कौन से मतलब कैली जी केस के पीछे वजोहात रहे होंगे इम्रान खान की अरेस्ट के पीछे क्योंकि उनका मेडिया जो दिखा रहा है मुझे नहीं लगता कि असल में प्रॉपर वजोहात कुछ और मुझे दिखाई देती है जब मैं उनके पॉलिटिक्स को अच्छे से एक बार देखिए जो मैंने जिस तरीके से स्टडी किया इसको मुझे लगता है कि पाकिस्तान में एक ही सरकार है जो चल सकती है और वो है आर्मी तो आर्मी को वटेक करना था और चूकि डेट्स जो है वो जादा हो रहे थे और उसको पूरा करने के लिए जो आर्मी जिस तरीके से कायम करती है जो जो वो एक्टिविटीज करते हैं उस तरीके से वो उस उपर आ सकते हैं इसलिए वो ओनर्शिप वापस लेने के लिए कुछ तो करना था और कुछ करके इमरान जी को अरेस्ट क सबसे बड़ी कुस्ता की कि अगर पाकिस्तान के आर्मी का बस चले न तो इम्रान खान की हभी तक टार्गेट किलिंग भी करवा चुकी होती और अभी बीच में कई अटेंप्ट्स भी होते इम्रान खान के ओपर बकायदा फैजिकल अटेक्स हुए और कुछ सोर्स तो यहां तक बताते हैं कि इम्रान खान के ओपर बकायदा कई बार ऐसे सीक्रेटली भी उसके ओपर अटेक्स वगरा हुए हैं जो कि उनकी मेडिया ने कई चीज़ ऐसे रिवेल नहीं करी तो जी जो बहाइंड दा कर्टेंस जो सीन चलता है देख्यां वो तो वही बहतर समझ सकता है जो इनके अंदर के जो डिप्लोमाट्स वगरा होते हैं जो की इनके सारे सब्सक्राइब जो इनके साथ में पॉलिटिकल जो इनके ग्रांड वो सकेंगे क्योंकि हम बैट के अपनी राय रखे कि नीदी पीछे ऐसा होगा पीछे वैसा होगा तो बैराल मेरा मानना है कि जिस साफ से भी चीज़े आगे बढ़ेंगी उसे साफ से हम किसी फेर एनलेसिस पर पहुंच पाएंगे जी जी राम कुमार जी जी वो दोड़ेयों कभ यो पने ले लेते हैं जी राम कुमार जी आपका बहुत-बहुत स्वागत है सर सर आज के टॉपिक के उपर आप अपनी क्या दो बात रखना चाहेंगे जी राम कुमार जी है अब आप मियूट एंशायर मियूट पर से ठाई है तर जी जी राम कुमार जी अजी तर आपको दिल से सुक्रिया और बैलेंट वह दिल से सुक्रिया और बड़ाई पोड़ बोलती है और जब बोलती है तो मुझे डर लग जाता रहे कि कैसे बोल पाता तो नीच पर मैं यह बोल रहा था कि अभी आपने जो एक बात उठाया थे कि इमरान उसान के उपर एटेक हुआ है तर वो सब फूल प्रूप प्लान होता है तर ठीक है जी मेरी आवाज जा रहे हैं जी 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 नाम कुमार जी परफेक्ट कंटियू कीजिए जी जी सर बिलकुल परफेक्ट आवाज आ रही है आपकी कंटियू कीजिए मेरी आवाज जा रहे हैं जी राम कुमार जी बिलकुल परफेक्ट आवाज जा रही है आपकी आपक मेरे ख्याल से आपकी साइट से कुछ नेटवर्क इश्युवर सर आप वापस लीप करके वापस जॉइन कीजिए तो आज के टॉपिक से रिगार्डिंग मैं आपसे पूछना चाहूंगा जैसे मान लीजे कि इमरान खान का अभी तक जितना भी उसकी पॉलिटिकल अप्रोच हमने देखी है और जितना भी अभी तक उसने अपनी कंट्री के लिए जो भी उसने स्टैंड लिया है और जितना आपको जो अभी करेंट में जो सूरते हाल है पाकिस्तान में जो हम अलग अलग टेरिटोरिल कॉन्फिक्स जैसे हम देखने अलग अलग वीजन की बीच में जो देखने सेंद और बलोचिस्तान में क्या इमरान खान के लिए यह चीज वाकिय में पॉसिबल थीक है कि at the same time व you will always see that you're always going to have some people that are not going to support you same thing मुझे भी हर कोई सपोर नहीं करता मेरे भी fans होंगे और haters होंगे तो यह हर इसी के साथ होता है any famous person politician, actor, singer, जो भी है you can never ever please everybody you can never ever please everybody so I don't think so for example how many people are living in Pakistan? how many people are working with him? these people are working with him before he was not in politics bad you know he was a cricketer and stuff he was a cricketer and stuff he didn't show them that he was doing illegal or not everyone remembers that illegal work this is a trend in Pakistan you can see anyone what happened before that when he came to the show what happened was that you had to do them with the Lord the Lord was a cricketer and the Lord was a cricketer and the Lord was a cricketer he was a cricketer you can't be a politician unless you have to do it in the jail they were put in the jail so this is a trend this is a trend whatever you have to do in Pakistan you have to do it in the jail so I don't think he can please anyone he was talking about the army he was talking a lot about the army he was talking about the army and this is how you can see how controlled that country is जी जी वालिक तो मतलब इम्रार खान नी बचा तो हम जैसों की क्या होता है हमको तो यह उठाएंगे यह गायद करेंगी पता भी नहीं चलेगा ता है ट्ट भाई थेखेंगे डॉषी मेलिघ ब्लब इस दिस्ट्रू अपाकिस्तान आडमी ऋल्ट सपर लिजेंट पोजीशन तो गवर्मेंट इन पाकिस्तान ाइब प हैOUGH यससर उपकोर्स मतलब गॉर्म किसी भी रहे आर्मी अपना खाम करती इसे को सीवाइब आ इंडियन भाई देखे गोबर्मेंट किसी भी रहे एक पाकिस्तान आर्मी तो पॉल्ष में हैं जाता है कि अगर आपास हिस्ट्री उठा करके देखेंगे तो जो भी बंदा पिछले साथ सालों से किसी गौर्डमन पोजिशन पर था उसके पास उतनी प्रॉपर्टी नहीं होती है लेकिन जैसे ही वो किसी आर्मी पोजिशन पर पहुंचता है तो उसके पास उसकी फैमिले के पास अ जो भी पाकिसान का मिलेटरी जनरल जो भी पाकिस्तान मिलेटरी के अंदर बड़ी पोजिशन होल करता है within within one or two year they that person holds a lot of property and you know a lot of मतलब कि बहुत रातो रात अमीर बन जाते हैं वो लोग ऐसा कैसे जी ना क्या मतलब आपका ऐसा कैसे है देखिए जिसन मेरे पास ही बहुत सानी प्रोपरटीज आ जएगी ना ये एक रात के अंदर तो आपकी समझ जाना कि हमें पीचे से किसी की सपोर्ट आगी है अवेशी जब आप किसी के टट्टू बनके आते हो तो आपको कुछ पैसे खिलाये जाते हैं कुछ दिया जाता है जब ही कोई काम करेगा और ना कोई आपकी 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 ते काम नहीं करेगा तो यह होता है कि यू स्क्राच काइश क्राच यूर्ज आपको हमें इतरा पैसा देंगे आप हमारे तो खड़े होना है आपने वही बोलना है जहाम पीचे से आपको बोलेंगे आपको बोलेंगे तो यह तो तो इस वाइज वाब हैसक्राच उड़ने पैसे के लिए लोग कुछ भी करते हैं यहां में एक बात जोनना शाथा हूँ जी नासिक वाबुजी आप बोलें आपका जो इंडियान का जो सवाल है वो बात में कहूंगा और मेरा भी एक बात है जो वहां आर्मी रात और रात ओमेरी क्यों बन जाते है देखिए पहला बात है पुलीस हो या आर्मी हो ज्यादा पावार फूल कहा बन जाते है मैंने दुनिया की तिहार देखा जहां जहां जनता ज्यादा कटर हो जाते है जिस इलाका की देश की पुरा देश की नहीं जीस जिस राचियों में इलाख़ine में जिल्य में ज्यादा लोग कट्र हो जड़ाता ज्यादा करां करता है ज्यादा अंधकर करता है वह पुलीस को आर्मी को एक पवार दिया यदा है अलागlie से फिर बाद में उसी पवार वहां रहजाता है बोट दिन के लिए उस पवार का अरमी पुली Benjamin ज्यादा करने रखतास तो पकिस्तान में लोग ज्यादा कतर है इसलिए अर्मी का पास ज्यादा पवार है और आरमी का आर्मी के पास पैसा इसलिए ज्यादा आते है आरमी को आप कोई भी सरकार आए तो पहले अप्ना उस 17 में ज्यादा पावर्फूल है इसलिए पावर्फूल है उहां के प्लिये जंता के जंता के काण ज्यादार चारण ज्यादा है आनमी को अपने पक्स में करने के लिए पोईशा देना परता है रात अमेडी बन जाता है यह सब जो हो रहा है इसलाम के कारण हो रहा है इसलाम ज़्यादा कट्र दिखें और दूसरा बत मैं कहूंगा यहां तो पाकिस्तान में पॉलेटरियों को जेल हो रहा है यह तो जिन्दा शूर जाएगा बाहर चला जाएगा तो यह जो इतिहाश आप 14 साल मुहम्मद की देखिए और पाकिस्टन का हाल देखिए यह सब कट्टर लोगों की बजाए से यह सब आर्मी इतना पावर मेरा क्यों आएगा जनता जिसे सुनता है वह पावर्फुल होना चाहिए और वह अगर गलत करें उसे हटाएगा तुरूंट पर चार साल या तीन साल या दो साल में हटा सकते हैं उसे बिस्छाजा के दुस्रों क्या हो रहाए और एतना कट्टर पाकिस्तन में खोलीबा के जेल हो रहा है और बाहर में जाके अपना घर बचा रहा है यह तो यह तो मर नहीं रहे हैं वह तो आप देखिए जैशा आइडिलीजी फॉल अगरेगा वई साइडीश बनते जाएगा जनता भी बनते जाएगा बुलिये महलेश जी में जो कहा क्या मेरा बात में कुछ दूम है गया हिए यह तो युट्य अगरेषन आप उच्छ साइड आप इस जीए जासर नहीं सब्सक्राइब दूम है और प्रका इंच्छ साथक्राइब religious extremism जो है और एक जो ideology के basis पे जो एक extremism जो society में पहलाया गया है पाकिस्तान के वो एक और एक चीज है पाकिस्तान में और मेरा मानना है कि पाकिस्तान में केवल ये एक army नहीं है एक जो दूसरा ये मुला और मौल्वियों का जो ये mafia system जो है जो इस समय पाकिस्तान में काम कर र मौल्वी जो है इनका भी अगर आप देखें political influence और अवाम के मतलब अवाम के जो psychological sentiments कंट्रोल करने का जो एक system है वो मौल्ला मौल्वियों के हाथों में बहुत हथ तक ये भी एक चीज है क्योंकि मैं समस्ता हूं कि अगर ideology के लिहाज से अगर आपको अपनी एक अवाम को करना है तो इसमें मौल्ला मौल्वियों का एक बहुत बड़ा एक रोल पाकिस्तान में हमें देखने को मिलता है और फिर वो ही उसका आगे फिर पॉलिटिकली भी काफी जाद मिस्यूज किया जाता है जी तो इसके उपर बाजी आप क्या कहना चाहेंगे आइ तिंक जो मौल्ला मौल्वी का जो आपने बात बोली है यह भी आर्मी के ही अंदर है इनको भी एक तरह से टूल बना के इस्तेमाल किया जाता है इनको करा था मगर इनके गले पड़ गए थे लास्ट यर याद है आपको इमनार्फान की गले पड़ गए थे जो टी एल आंगे जाता है खिएट लिए तो यह दो एक जाता है आपको यह भी पार्टी नहीं इनको पार्टी बड़ी पार्टी बड़ी थे जारी यह ना आजाएं तो तो फिर तालेपान की तो ज़रूरत ही नहीं है हमें मुझे तो नग रहा है कि मैं कहते हूं जो भी करना है एक साइड पैठ जाओ या तो पूरा शरीय लाओ लिए पैठ जाओ या तो सीधे तरह नदर डिमाक्रिसी चलो एक तरफ तो सेटलो दोरो तरफ जो है एक इसक एक इसक जार्शी पहूं और टांगे चीरती जा एंकी लिबरल चाहरा हूँ अब जैसे मैं देख रहा हूँ कि यह विल्लो रानिक है इसकी आवाजी वैसी है कि जैसे भैक को करण्ट दे दिया हूँ ऐसी तो आवाज निकलता है तो फिर गे की तरह बोलता हूँ कि यह आवारो एक लेका उपर देखे तो डॉक्टर फलाना कि हैования डॉक्टर किया नाम that क्या नाम है, क्या नाम है, कि रिप ते क्या नाम है, क्या नाम है क्या नाम है, बोड़ शुआ प्सक्रोज 킹 AmENTE, लोगी बात लिम्स और, जोता है थूड़ा विजह में ठोगाले जुआ, कि यूअ थोड़ा है से कर में सुनता रहता हूं जैसे आर्जु काजमी रील इंटर्मेंट फाला जो है क्या लड़कान है वह चौदरी इन लोग चुनता रहता हूं तो जिसने में बात करता तो डॉक्टर डॉक्त लगतार है एक और भी लॉन्डा है जो सबसे जादा जैरार उगलता है मैं डॉक् जी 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 इतना हरामी साले का सुवर जैसा सकल है आवारी मेरे सर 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 थोड़ा सर कंट्रोल में सर सर मुझे गुस्ता आता है सर ऐसे लोगों से देखिए अगर आपको पीश की बात करनी है मेरे कहने का मतलब मैं तो कम से कम थोड़ा तो एगरी करो ना आप मैं यह नहीं बोलता हूँ कि आप प्रॉपर एगरी करो बट मैं अगर जूट बोल तो मैं आगर मैं जूट बोल आप मुझे करेक्ट कर रहे हैं तो मुझे तो मानना पड़ेगा ना कि जगह पे मेरा लोग फोल है तो ठीक है मैं थोड़ा डीमर लाइज हो जाता हूँ इसा बंदा है ना मैं उसका सकल और जब वह आप बोलता है ना वह दोनों मैच नहीं करता रहता है मैं देखता रहता है तो मुझे अच्छा नहीं लगता है कुछ लोग होते हैं हर मुआश्रे में देखें अब आपने कमर चीमा का इनाम लिए ठीक है वो उस इंसान के अंदर कितना भी जहर पर आवो उससे मैं नहीं समस्ता के देखें बहुत से लोग भी पाकिस्तान में कुछ लोग होते हैं कि वह ठीक है तो कंट्री के स्टैंड लेने के लिहाज से उनकी बात जोती होती हो बहुत हद तक करेक्ट होती है लेकिन जो उनका बोलने का तरीका जो होता है अगर वो ऐसा पाकिस्तानी कोई भी सुनेगा तो उसको तो यह लगेगा तो पाकिस्तान से इत्ती नफरत करते हैं और हमारे यह यह तो लोग जो पॉजिटिव लाइट में शो करते हैं और यहाँ पे भ पाकिस्तानी के अंदर इंडिया के लिए एतनी नफरत है यह मैं अपने परसनल एक्स्पीजन से बता रहा हूं जी जी रामकुमार जी आप बोले बिल्कुल सर आपकी प्रसनल एक्स्पीजन को मैं डिनाई नहीं करूंगा बट मैं जितना भी वीडियो देखता हूं पाकिस से में पढ़ाया जाता है ना कि हिंदू हेट्रेट वह पढ़ाया गया है और हम लोग के पास इस तरह का कोई रूल नहीं है ठीक है चलिए कोई बात नहीं है हम इससे आगे थोड़ा चलते हैं तो हम एक चीज़ देख रहा है कि मुझे उस तिन सबसे ज़्यादा बुरा कि जिस दिन एक अपने इंडिया की वह है क्या बोलते हैं मुस्लिम लड़की है जिसने उसको मारा था क्या बोलते हैं दाड़ी वाले को सुभी खान सुभी खान हो गई आपके अंबर जैदी हो गई एक और लड़की है बहुत वह वकील है नहीं लोग बहुत रिस्पेक्ट रहता हो मुस्लिम धरम को जो भी माने मैं उसको उससे कोई मतलब नहीं है लेकिन वह इंसानियत की बात करती है उसमें मुझे सबसे ज्य रिस्पेक्ट उनको उसमें कर रहा है उसने उसको क्या बोल जांढे dong deposit को इनकरत है iste बच्चा काउलाद हो मुझे हो सबस्के की ने और MIT जी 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 चोटे सर I understand मैं समझता हूं जी जी सर आपको मैं रोकना चाहूंगा थोड़ी तरहीं पर यह हमारा टॉपिक ऑफ डिसकुशन नहीं है हमारा टॉपिक जो है आज वो इम्रान खान के अरेस्ट के उपर है सर मैं चाहूंगा उसके उपर ही थोड़ा अपनी दो बाते रखें जी रामकुमार जी एक मिन मैंना उनको लूँगा पहले प्लीज आप थोड़ा बचा के बात करें आप तो बोलके निकाल रहीं लेकिन चैनल पर हमारे खत्रे में आ जाएगा हमारे चैनल चैनल बाब जाए जी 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 आप एक चैनल चाहिए आप मैं गाले का शमर्चन करता हूं कोई भी गाले लेकिन इस तरह से बात कि किसी को रिएग नुकसान भूसा है ताकू मार दूँगा ये कर दूँगा फार दूँगा एक थप पुल नहीं गता हुए तरीके की जो बाते होती है और उससे क्या होता है कि हमारा जो में टॉपिक कर डिसकुशन होता है तो तो सर आप दोनों से मेरी रिक्वेस्ट है प्लीज इस तरह की की बाते आप ना करें और जो प्लान की जैसे की यह लोग क्या बोलता है कि हमारे इधर भी आतंकवादी होते है ठीक है हमेशा बोलता है कि मैं भी आतंकवादी से घ्रत हो लेकिन यह लोग का एंसा प्लान नहीं है यह लोग जब फुद प्लान करते हैं कि भाईंधा हमको बाहर के दुनिया में देखाना आ तुम लोग को करना है तो हमें तो कुछ तो दिखाना पड़ेगा लेकिन यह दुनिया को दिख बेबकूः आज मार वाच को आप लोग मान लीजी कि इस बात को सबीकед दोघ के लिए नज shimmer अब बोग पेर बवुल का तो आम थोड़े नो उसमें से तोरपा होगे तीदी तीदी बात है तुम लोग कुबूल भी कर लेते हो टीवी पर जाके कि हां हमने बोया है अब फिर बोल रहे हो कि हम खुद दुखी है अरे यह यह ऐसा थोड़े होता है एक रास्ते पर चलो जहा पारी भी जाता है भीक मांगने के अलावा कोई रास यह नहीं है मतलब इस्टम नहीं है तो आजमी मांता है चलो भाई इसको दे ही दो यार चैंसन खतम करो पांच रुपिया दो दो रुपिया दो जो भी दे करके इससे पीछे फुड़ा वह वाली बात हो जाती है यह सब इन लोगों को जाते में यहां आपके साथ में अगरी करता हूं कुछ इस बात पर असल में देखें मैं आपके साथ इस बात पर मैं मुत्तफिक हूं जो भी आपने इंडियन संसर भबन का एक एस्पी सुन रहा था जिसमें मनीपूर मनीपूर बहुत बोला जा रहा था लेकिन बेस्ट बंगल में इतना रेप हुआ राज एस्तान में इतना रेप हो रहा था सब्सक्राइब के बारे में एक मिनिट मेरे कहने का मत सर एक मिनिट दीजे मुझे आप टॉपिक यह नहीं है प्लीज वो ना किसी और जिंदे मुझे वह बात नहीं हो जिसार एक मिनिट मुझे दीजिए कर मैं एक आपका नेट्वर्क खराब हो रहा है छी आप बोले जी तो देखे मैं रामकुमार जी के साथ में एगरी करता हूं गही है पाकिस्तान में जो पाकिस्तान आपको सारे इस्लामिक मुमालिक में ने वह प्रॉबल्म आपको देखने को मिलती है अब जहां कई भी आप Middle East में देखे तो वहाँ पे उनकी सरकारे जो है वो किन से लड़ रही है वो ही मुझाईदीनों से पाकिस्तान में भी वो ही चल रहा है पाकिस्तान की गवर्मेंट भी अब एक तरीके से तालिबान से लड़ी तो रही है वो ही मुझाईदीनों से लड़ी चाहे आप Middle East की और कोई कंट्रीर उठा ले चाहे आप साओधी अरब का देख ले उसके नीचे यमन का देख ले कौन है जो सरकार लड़ किसके खिलाफ रही है वहाँ पे मुझाईदीन और रिलिजिस एक्स्रीमिस्ट के से तो ये चीज़ केवल पाकिस्तान में नहीं है या आपको throughout the Islamic world ये बहुत एक कैले जे कि उनकी नफसानियत में है ये चीज़ बस यह है कि पाकिस्तान में थोड़ा फिरका परस्ती के चलते थोड़ा कतलो गारत जो है वो क जान गवाद ही है पाकिस्तान में और उसके अलावा फिरका वारियत के चलते जो इतनी शियाओं का जो इतना कतले आम हुआ है मतलब के अराउंड को एक एस्टिमेट था कि अराउंड शियाओं की जो टार्गेट किलिंग हुई है वहाँ पे उसी में कोई 25,000 के करीब कोई लोग मारे गए हैं और फिर और भी कई सारे उनके इशूज वगरा है और बट बेराल ये केवल पाकिस्तान में प्रॉब्लम निये थ्रो आउट इस्लामिक वर्ल्ड आपको ये प्रॉब्लम देखने को मिलेगी जी तो हम अपने टॉपिक पर वापस आते हैं जी जी साभी जी आप कुछ कह रहे थैं ने मैं तो पर तो टॉपिक पर हो रहा है हां किसी दिन हम रखेंगे शियाओ पर ही और वो अब मेरे खाल से लाइब स्ट्रीम यहां पर बेलगाम तातरी हो वो बेलगाम आप शॉट वीडियों में बिलेगाए एक मिनिक मुद्राम को मर्जी एक म मैं यह कह रहा था एक नेट मैं थोड़ा सा आपको नीचे करना फिर से अम बेलगाम शो वो आपको शॉट वीडियों मिलेगा हम किसी दिन इस पर रखेंगे ती आप क्या कहते है तुरुदी इसमें बहुत लंबी इसमें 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 की जो टार्गेट के लिंग महां पर जो अपने कादियानी जो होते हुए उनके साथ भी यह सहीं ही चीज होती है तो जी हां इसके उपर रख सकते हैं एक्स्ट्रीम जी बट उसमें मैं मैं वानता होगी के विल शियाओं कोई नी उसके अंदर ओवर जो वहां पर जितने भी विक्टमाइज कम्मुनिटीज हैं अब कोई क्या लिजे कि कोई ऐसे तपके के लोग हैं जो की कतलोगारत के शिकार होते रहते होना रेगुलर बेसे मेरा क्याल है उन सब को यह उसके अंदर इंक्लूट करते हुए चलना पड़ेगा जी लेकिन वो हमारे उस तैलन को होगा जो सिफ लाइज के लिए होगा और हमारा मतलब कि जॉइंट है और माली जी का बेकःप में तलाएंगे और काफी बड़ीया टॉपिकस हँगे इंडियां जी भी वहां पे रहेंगे अगर इंडियां जी चाहा है तो तो इसमें तो हम रखेंगे और साथी अर्यवीन की होता है साध आप जानते आपने पर लेकिन पाकिस्तान की ना तो वो होने के लिए उसको थी है वैसा माइसेट की इसलाम के लिए मुझे बहुत तरूट देए और मुझे इसे न परत है काफी रबस्पन से उनको पढ़ाए जाता है मदरसे में और आर्मी इस चीज़ का प्रमोट करती है सियाओ की खिलाब एक्स्रिमिजम पहले तो हिंदू के खिलाब इसलिए बनाते हैं ताकि इनको आतंग बादी मिले वांसे इसके बतले आर्मी पैसा कम है आपको देख लो मिया मिठ्यों को आर्मी पालते क्यों है आर्मी पालते हैं आपने देखा होगा जब इम्रान खांग से पहले दो सरगार की मुझे इस नाम याद नी उसको प्रोटेस्ट कराया तो प्रोटेस्टर को पैसे कुन दे रहा था लब्वालों को आर्मी दे रही थी पैसे अब तक किसी देश में आर्मी पैसे दे रहो अभी तक मैं देखता है कोई अगरे मैं तो कोई पॉलिटेगल पार्टी वगरे वो पैसे देती तो वह बरता लागे लेकर इसमें आर्मी देती है क्यों अरे भाई वो खुद एक्स्ट्रीमिस बिनाती है लब्वैक का असर जी रामकुमार जी एक सेकंड बस जी सावी जी आपकी बात के कुछ बोलना जा रहा हूं एक मिन आपके बात में आएंगे पहले इंडियन देंगे तो मैं बोलें हां आपके पास हम दूबर आएंगे प्लीज आपी बेट करें आजे आजे जी सावबी जी तो यहाँ पर जी जी आपकुछ कहनें झे नी नी मैं तो बॉर्ञा फिरा आप लोले पर इंडियान दी आपके अरे राम कुमार जी चले आप बोल दीजे राम कुमार जी मेरा एक बात बाट के जाए यह और फिर सगए network इसका अगली बार मैं समस्ता हो कि जब अगली बार राम कुमार जी आप कंप्लीट कर लें पहले आपको नेटवर्ट कर अब अब जया प्लेटफॉर्म नहीं है लेकिन मैं इतरी एप कि अरे साइज जी आज़े ही आपको चैनल वेकों है मस्तथिया प्याद गए पाकिस्तान के तो साबी जैसा कि अभी थोड़ी दिर पहले आपने का ना कि जैसे की पाकिस्तान में जो यह एक तरीके का कहले लीजे कि फिरका वारियत के चलते जो कतलो गारत चलती है यह तरीके का बिजनस ही है तो देखें इसके अंदर भी फिर बहुत सारी चीजों के उपर जो है अलग-अलग लोग के अलग-अलग व्यूज और एक्तिलाफात हो सकता है कई चीजों के उपर जैसे मैं मानता हूँ प्रॉब्लम यह है कि जो रिलिजिस एक्स्ट्रीमिजम जो है न वो असल में पाकिस्तान की सोसाइटी के हर एक कैलेजे के हर आस्पेक्ट में इंफिल्ट्रेट हुआ हूँ है आप भले ही वहां का एजुकेशन सस्टम देख लीजे आप भले ही वहां की कैलेजे के एकॉनम अ मैं समस्ता हूं कि देखे ये ओवर आल जो ये फिनॉमिना है न वो ले देके पूरा इलिजिस एक्स्रेमिजम के एड़गिर्द ही जो है वो गुंता है जी और मेरा फिर इम्रान खान को लेकर फिर मेरा एक की यह और मेरा मानना है कि इसने जो इतने वक्त से जो इतना इत स्टेप्स लिए जी उसके लिए हाद से जी मैलीज बाजी आप इस पर क्या कहना चाहेंगे जी बाजी आप इस पर क्या कहना कर रही है जी बाजी बाजी खेए हाद से अधिव जी लोगों को आप इस नहीं खर सकते आपके ओपर लोग बैठें और आप निर्ना तोड़ी है वहाँ पर उस नहीं चुरंद बेच कर खिलाने के कोशिश की थी लोगों को और मेरे ख्याल से इसके इंटेंशन अच्छी थी इसके पीचे उसे ये बात की थी कि देखो जो वेस्टरन कंट्रीज है ना जो मदीने की रियासत होती है ना वो वेस्टरन कंट्रीज ने अडॉप्ट की लिए सोशलिजम और ये सारा वेलपेर सिस्टम हेल्थ केर सिस्टम ये सारी चीज़ों की नहीं बता रहा था कि वहाँ पर इस सरी के से होता है लोगों की मदद होती है ये सारा तो मदीने की रियासत में होता था वह तो हम लोग अपने उस रास्ते से भटक गए हैं और बहाद के मुलकों निस्टीज को अडाप्ट कर लिया है ये चूरन दे कर लोली पॉप दे कर वो अवाम को चूरन दे कर करना चाह रहा था मगर पीछे से लोग पैठे थे जरूने वही से वेपमारी प्यू ये क्या खर रहे हो तो वहां से खीचा सेम तिंग जब हो खादियानी को नोड़े फाइनस के मिनिस्टर बनाना था और सेम तिंग उनके साथ यह वा उसके ओपर खड़े हो गए इसने अगर आप देखो तो देखें अनीरबान, गंगुली, गंगुली, अच्छा, फिर एनिवेस, आप जैसे लोगों की बताओ, प्राब्लम क्या है, आप लोगों की प्राब्लम है, जो बंदे लोग आगे कहते हैं ना कि एक कुता है इसको घधा बोलो, अमझे मैंगी ना, फाक्ट, इससे कहते हैं कि कुता कुता ही रहेगा, घधा तो होगा नहीं, अब मैं, पैदा मैं पाकिसान में हुई हूँ, तो मुझको क्या नाइजिरियन बोलेंगे या, मेरे बड़ सर्टिफिकेट पर पाकिसान दिखा है, मेरे पास्पोर्ट पर पाकिसान लिखा है, आप चन्द इंडियन को मैं पकिसान को मैं अच्छा होता है और चाहूंझी क्यूआे यार विषया पर वार है मैं यह दो जाहाँ जाहरों मैं अपकिसान को यह चाहूंगी जान कर्वान करने जा रही हूँ, just why, क्योंकि मैंने आप के लिए आप के तडले चाटने तो एक बात है, यही है कि पाकिसान में तो आप पैदा हुई, जिस दिन आप जैसे इंडियन्स मेरे पासपोर्ट से बॉर्ण इन पाकिसान हटा दो होगे ना, उस दिन मैं बोल दूगी, यह पाकिसानी हुई नी, तब तक कुछ भी हो जाए, मैं कहीं भी जाओंगी ना, मैं किसी भी आफिस में जाती हूँ ना, तुम्हाँ एक सेक्शन होता है, लिखा होता है, citizenship, born in which country, अब मैं क्या लिखूँ आपर, इंडिया लिख दूँ, जूट बोल दूँ, क्यूंकि आपकी फीलिंग्स ना रटूँ, ओ जाहे लोगों, कुछ दिमाग स्वाल कर लिया करो, और डोंट है दिमोशनल अबाओ पाकिसान, नी, I do get emotional about पाकिसान, वहाँ पर मेरे जैसे लोग बैटे हैं वहाँ पर, I know कि वो नहीं चाहते हैं इसलामी और ये जमुयत, और ये इवन जो नॉर्मल लोग बैटे हो भी नहीं चाहते हैं, मैं आप तो क्या बोल रहे हैं, जो पाकिसान गईती, लोग तो कुछ कह रहे हैं, अमेरे का आकर हम पर कबजा कर ले, ताकि हमारी जान चूटे हैं लोग से, लोग लिटरली कहते हैं ये, भाई, कोई आकर हम पर उक्यूपाई कर लो, इन लोगों से जान चूटेगी, जो भी आएगा, इनसे तो वित्तर ही होगा, सिवाए तालिवान के, और तालिवान भी अगा है? Europ chopped भाभी है तो फिल्ग आ तो पर लाइंगी, पर ड़त सपजम लेंगे, दो ये डिमोपरिशी भी चलानी है, तो शरीय लोग भी चलानना है, तो ये То इसित chemiseus भी चलानना है, तो चैर्ट्लिसम भी चलानना है, तो सब तलान है और चल कुछ भी नी रहा है इस दी उसमें खिचडी बन गई है और चल कुछ नी रहा सब्ते अनास हो रहा है मुल्क का ठीक है? So that's all I'm trying to say ठीक है? So that's all I'm trying to say आप कुछ लोगों को भी संजा नी सकते है इस पेसे में भी आपने सारा जवाब दे लेकिंगे अटी इस तो इस पेसे यहां पाकिसानी है चाहे नंगा आट से पहुंचे हैं पाकिसान में हां? तुम लोगों के बीच में ही रहे हैं हम तुम्हारी नसल से हा रहे हैं हम झाल गृट करती। बहुं लोग कहां से आएंडिया से आएंडिया से अफिको गली दे रहे हो कि अपने आपको गली दे रहे हो यह वाला सेक्शन काट के इसके एक शॉट वीडियो बनाई है यह वीडियो प्रणाई रख व्यास फॉट जो कि उन्हें लुटेशन में प्राइब में प्रणाई जी बिश्वार्ट व्यास में अजिए प्राइब जी अधरी जिए लिए अधे अधियू आर प्रणाई एक्समुस्लिम सारे इसे ऐसा लगता है महलीज ने सब पकिस्वानि हार कोई मुझ से पूच चलाता है अपने चैनल से का चला जाते है अ हारे से कर रहा है तो तो तुम अधिको क्यों सब्पाइब है और पहले पार जाते है और पार पहली बात है यह और थे निए और के बारे में इस नाहिए निए इस ने इस निए जूटी बाते बोलते हो आप तरफ दर ने की जड़ूरत है वह तो शुकर है जो भी है इस दुनिया में जिसने भी मनाई है शुकर है कि आप लोग पास मोदी जी बाठे है इस वाधिव ठीक है न वर्णा तो आप लो या थोग बाठे वर्णा तो सच पीपल ूय दे आसे लोग髏 वह जो तह methट अगे मों सुख तो आपको दिखनench मि नहां चीह तो बाठा हमारे साथ में सब्सक्राइब करते हैं तो पर्टी करती होगी ये तो पर्टी करती होगी ये तो रोजाने रखों के साथ होगी मैं अपने घर में वैठी होती हूँ चौबेस घंटे ये बंदा भी कहता है तो घर से बार नहीं निकलती है तो घर से बार निकलोगी मैं थोड़ी सी ड्राइब के लिए जाओंगी आई डोट बार निकल किया करना है लोगों से बिलती हूँ दिमाग खराब करते हैं वो मेरा वही चूतिया पर की बात नहीं गोरे भी याने अम सॉरी तुसे उनका भी दिमाग पैदल हो गया पर मेरा दिमाग घूंता है तो इस बिलतर में जो आपने उस दिस हा ना मैं सेता हूरोज मेरे पर रोज ही ऐसी यासी लगते हैं ये जर्दार हो गया ये वह हो गया है ये एक बतौर एक इंसान एज अन इंडिविजूल आप हर किसी को खुश और सैटिस्वाई नहीं कर सकते हैं तो हमारे साथ में यहां हमारी दिया बाजी जुड़ी है करके दूर सपोर्ट कर सकते हैं लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे आपकी सपोर्ट मेरे लिए बहुत माइने रखी है